नर्सरी का जमाव यहाँ पर 100 परसेंट हुआ है और यहाँ पर घर का बीज डाला गया है। प्याज की नर्सरी, देसी प्याज की नर्सरी हमने यहाँ पर तैयार की हुई है और करीब आज ये 11 दिन की हो चुकी है लगभग। इसमें दो पानी दे दिए गए हैं और काफ़ी आसान और सामान्य विधि से यहाँ पर हमने नर्सरी तैयार की है। तो ये नर्सरी दो महीने में बिल्कुल तैयार हो जाएगी इसकी चौपाई के लिए। तो हमारे किसान भाई के जैसा कि कमेंट किया था कि हमें प्याज की नर्सरी पर ए टू जेड जानकारी दीजिए, किस तरीके से नर्सरी तैयार करना है, कौन सी बेसल डोज डालना है, तो सभी के बारे में आज हम डिटेल से जानकारी लेने वाले हैं। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं हर बीज बिल्कुल यहाँ पर अलग अलग गिरा है, अलग अलग जर्मिनेशन हुआ है, हाथ से हमने यहाँ पर बीज डाला हुआ है। तो चलिए जान लेते हैं प्याज की नर्सरी आपको कब लगाना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए और प्याज की नर्सरी लगाने की सबसे आसान और सरल विधि कौन सी है। तो
प्याज की नर्सरी तैयार करने की सबसे आसान और सबसे प्रचलित विधि के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। अगर आप इस विधि से प्याज की नर्सरी तैयार करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का झंझट नहीं होगा, ना तो इसमें ड्रिप की ज़रूरत होगी, ना ही स्प्रिंकलर की ज़रूरत होगी। सीधे ओपन विधि से आप प्याज की नर्सरी कैसे तैयार कर सकते हैं, इसी के बारे में बात करेंगे। उसी के साथ साथ हमारे एक किसान भाई का कमेंट ये भी आया था कि प्याज की नर्सरी पर ए टू जेड जानकारी हमें दीजिए, जैसे कि कौन सी बेसल डोज इसमें लगानी चाहिए, किस टाइम पर हमको नर्सरी लगाना चाहिए, उसी के साथ साथ इसमें कौन कौन से रोग समस्या आती है उसके बारे में भी बताइए। तो देखिए, प्याज की नर्सरी लगाने के सबसे सही समय की बात करें तो सबसे सही समय होता है तो पंद्रह अक्टूबर के बाद आप इसकी नर्सरी लगा सकते हैं, जो कि देसी प्याज की नर्सरी है। देसी प्याज की नर्सरी मतलब देसी प्याज यानी जो पीली पत्ती फुरसुंगी या फिर जिसका स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा समय तक किया जा सकता है, उस प्याज की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। रबी सीजन में जो प्याज लगाई जाती है उस प्याज की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो देखिए, प्याज का प्लांटेशन होता है जनवरी में। आप 15 दिसंबर से 15 जनवरी या फिर जनवरी के पूरे महीने में इसका प्लांटेशन कर सकते हैं। उसके लिए आपको नर्सरी लगाना होती है दो महीने पहले। मतलब कि जैसे कि बात करें कि अगर आपको नर्सरी लगाना है तो नर्सरी आपको लगाना है 15 अक्टूबर के बाद। 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में आपको नर्सरी लगा देना है, ताकि आपकी प्याज की प्लांटेशन, प्याज की रोपाई चौपाई जो भी आप बोलते हैं वो जनवरी में आसानी से हो जाए। तो बात करते हैं शुरुआत से। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि प्याज की नर्सरी तैयार करने के लिए आपको सबसे पहले खेत की तैयारी कैसे करना है, उसके बाद बेसल डोज और फिर कुछ जानकारियाँ और भी जानेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। मैं हूं आपका दोस्त राकेश, आप देख रहे हैं Agriculture Star यूट्यूब चैनल और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, यहाँ पर जो हमने नर्सरी लगाई है बिल्कुल ओपन विधि से फ्लड इरिगेशन से लगाई है। यहाँ पर सीधी क्यारियाँ हमने डाली हैं, क्यारियों में बीज छिड़क कर यहाँ पर नर्सरी लगाई गई है। तो बात करते हैं सबसे पहले खेत की तैयारी की। देखिए, खेत की तैयारी आपको सामान्य तरीके से करना क्या है, पहले कि खेत में <clears throat> एक से दो बार अच्छे से जुताई करवानी है। इस पूरे एरिया में हम प्याज लगाने वाले हैं, पूरा जो ये एरिया है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि उधर पूरा कल्टीवेटर चलवा के एक से दो बार कल्टीवेटर चलवा लेना है या फिर आपको जिस तरीके से भी जुताई करवानी है उस तरीके से आप एक से दो बार जुताई करवा ले, अच्छी गहरी जुताई करवा ले। उसके बाद आपको रोटावेटर चलवाना है। आप उस खेत को देख रहे होंगे और यहाँ पर देख रहे होंगे, आपको थोड़ा सा भुरभुरा दिखाई दे रहा होगा। तो अंतर इसमें यही है कि इसमें रोटावेटर चलवा दिया है। रोटावेटर चलवाने के बाद आपको इसमें क्यारियाँ बना लेनी है। देखिए अलग अलग विधि से कुछ किसान भाई करते हैं। अगर आप इस तरीके से लगाना चाहते हैं ओपन फ्लड इरिगेशन से तो इस तरीके से क्यारियाँ बना ले। अगर आप बेड से लगाना चाहते हैं तो बेड तैयार करके उस पर आप ड्रिप की नलियाँ डाल सकते हैं और उससे सिंचाई करके भी आप नर्सरी तैयार कर सकते हैं। या फिर आप, अगर आप ड्रिप का उपयोग नहीं करना चाहते तो आप स्प्रिंकलर का उपयोग करके भी प्याज की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। उसमें भी इस तरीके की क्यारियाँ डालनी होगी। तो देखिए, क्यारियाँ डालना है आपको जैसे कि जुताई आप करवा लेते हैं, लोटर करवा देते हैं, उसके बाद आपको क्यारियाँ बनानी है। क्यारियाँ बनाना कितनी लंबी है? करीब डेढ़ सौ फीट के लगभग उसकी क्यारियाँ बनानी है 125 या फिर 150 फीट लंबी क्यारियाँ बनवानी है, उससे ज़्यादा लंबी क्यारियाँ आपको नहीं बनानी है। सबसे पहली बात ये आपको ध्यान में रखना है। चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई भी आपको करीब तीन फीट के लगभग रखना है, तीन दो से दो, ढाई या तीन फीट चौड़ी क्यारियाँ ही बनाना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। इस तरीके से आपको क्यारियाँ डाल लेनी है। अब इन क्यारियों में आपको फिर करना क्या है कि कुछ इस तरीके के बड़े वाले जो भी अगर आपकी ज़मीन भुरभुरी ठीक से नहीं होती, हमारे यहाँ पर काली मिट्टी है, काली सोइल है, जो कि आसानी से रोटावेटर करने के बाद भी ज़्यादा भुरभुरी नहीं होती है। तो इसमें से कुछ इस तरीके के बड़े बड़े हम यहाँ पर निकाल कर इस साइड रख देंगे और लंबाई भी डेढ़ सौ फीट से ज़्यादा नहीं रखना है। तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। और आपकी जैसे क्यारी तैयार हो जाती है, उसमें आपको जो बेसल डोज होता है वो डालना चाहिए। करें अगर बेसल डोज की तो बेसल डोज जब आप क्यारियाँ बनवा लेते हैं, उसके बाद दूसरा काम होता है कि इसमें बेसल डोज डाली जाए। तो बेसल डोज में आपको क्या करना है कि करीब एक एकड़ खेत के लिए जब आप दो से ढाई किलो, तीन किलो बीज ले रहे हैं तो उस बीज को जितने भी खेत में डाल रहे हैं, जितनी भी क्यारी आप बना रहे हैं, उस क्यारी के लिए मैं आपको मात्रा बता रहा हूँ। मतलब दो से तीन किलो बीज में आपको कितनी मात्रा डालनी चाहिए। तो खाद की मात्रा की बात करें तो डीएपी आपको करीब 20 किलो के लगभग लेना है 15 से 20 किलो 20 किलो के लगभग आपको लेना है। उसी के साथ साथ आपको उसमें लेना है SSP single super phosphate एक बैग, यानी कि जो 40-50 किलो का बैग आता है 50 किलो का, उसको एक बैग लेना है। उसी के साथ साथ उसमें आपको मिलाना है इफ्को की सागरिका, जो कि एक सीवीड युक्त खाद है, इसको मिलाना है। साथ ही आप कर्टाफ हाइड्रोक्लोराइड दानेदार जो आता है उसको लेना है, या फिर आप जो क्लोरोफाइरिफास दानेदार आता आता है उसको ले सकते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपको इन क्यारियों में छिड़क देना है। क्यारी में छिड़कने के बाद आपको करना क्या है कि बीज डाल देना है।
बीज डालने से पहले उसको उपचारित कर लेना है। अगर आप मार्केट से बीज ला रहे हैं अच्छी क्वालिटी का, हाई क्वालिटी का, अगर वो उपचारित है तो ठीक है, वरना उपचारित नहीं है तो आपको बीज को उपचारित करना चाहिए। उपचारित करने के लिए आप सी एम पिचहत्तर, जिसमें कि आपको कार्बेंडाजिम प्लस मेनकोजेब मिलता है, उसका उपयोग कर सकते हैं। या फिर आप यू पी एल का साफ ले सकते हैं, जिसमें भी आपको कार्बेंडाजिम प्लस मेनकोजेब मिल जाता है। या फिर आप रिडोमिल गोल्ड का उपयोग कर सकते हैं, जिसमें आपको मेनकोजेब प्लस मेटालेक्सिल मिल जाता है। तो इस तरीके से किसी भी फंगिसाइड से बीजों को उपचारित कर लेना है। उपचारित करने के बाद क्यारी में छिड़क देना है। छिड़कते समय आपको एक बात का विशेष रूप से ये ध्यान देना है कि बीज को पर्याप्त दूरी पर डालना है। अगर आप ज़्यादा बीज डाल देंगे, ज़्यादा नज़दीक बीज लगा देंगे तो आपकी जो नर्सरी है वो नर्सरी काफ़ी पतली तैयार होगी। पतली तैयार होने से होगा क्या कि जब भी आप उसका खेत में प्लांटेशन करेंगे तो प्लांटेशन करने के बाद वो खेत में मर जाएगा, जिससे होगा क्या कि आपका पूरा प्लॉट बिगड़ जाएगा, कहीं पर प्याज रहेगी, कहीं पर कम प्याज रहेगी। तो ऐसे में आपका जो प्रोडक्शन है, एवरेज है, उस पर कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ेगा। तो इस तरीके से आपको करना क्या है कि बीज पर्याप्त दूरी पर डालना है और इस तरीके से बीज लगा देना है। लगाने के बाद बात करें अगर सिंचाई की, तो सिंचाई यहाँ पर हम फ्लड इरिगेशन से कर रहे हैं। अब यहाँ पर सिंचाई प्याज की नर्सरी में करीब पाँच से छः या सात नर्सरी, अगर आपकी हल्की ज़मीन है तो ज़्यादा से ज़्यादा सात बार आपको सिंचाई करना होगी। अगर आपकी भारी ज़मीन है, काली ज़मीन है, तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः बार आपको सिंचाई करने की आवश्यकता होगी। अब इसमें शुरुआत की जो दो सिंचाई होती है वो सिंचाई आपको काफ़ी गहरी करनी चाहिए। गहरी का मतलब आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्यारियों में पानी लगाना है, क्यारियों को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक पानी चलाकर भिगाना है। गहरी सिंचाई का मतलब ये होता है। हल्की सिंचाई का मतलब ये होता है कि आपको एक ही क्यारी में तेज़ पानी चलाना है और जल्दी से जल्दी पानी को चलाकर बंद कर देना है। तो इसमें शुरुआत की जो दो सिंचाई होगी वो काफ़ी गहरी सिंचाई होगी, जिससे कि आपको ज़्यादा क्यारियों में पानी लगाना है। और उसके बाद की जितनी भी सिंचाइयाँ करनी है उसमें आपको हल्का पानी लगाना है, मतलब तेज़ पानी चलाना है एक ही क्यारी के अंदर। तो इस तरीके से आपको ध्यान देना है। बात करें अगर पहली सिंचाई की, तो जब आप बीज डालते हैं, पहली सिंचाई आप करते हैं, उसके छः से सात दिन के बाद दोबारा से आपको इसकी सिंचाई एक बार फिर से कर देना है। उसके बाद की जितनी भी सिंचाई आप करेंगे उसमें ज़मीन में जब पर्याप्त दरारें गिर जाएंगी उसके बाद ही आपको इसमें सिंचाई लेना है, मतलब करीब बारह से पंद्रह दिन के अंतराल से ही बाद की सिंचाइयाँ करनी है। तो इस तरीके से आपको ध्यान देना है। और प्याज की नर्सरी आप एक नवंबर, जैसा कि मैंने आपको कहा कि आज हमने एक नवंबर को प्याज की नर्सरी लगा दी है। तो इस तरीके से प्याज की नर्सरी से जुड़े और भी कुछ आपके सवाल हों तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। और अभी प्याज की नर्सरी हमने यहाँ पर लगा दी है। जैसे जैसे प्याज की नर्सरी बड़ी होती जाएगी, इसमें जो भी समस्याएं आएंगी, किस तरीके से हम इसमें मैनेजमेंट करते हैं, आगे कौन सी खाद देनी चाहिए, इसमें यूरिया कब डालना चाहिए, वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो जब आप दूसरी या तीसरी सिंचाई कर देते हैं उसके बाद इसको आपको इसमें हल्का सा यूरिया डालना चाहिए, यूरिया हल्की मात्रा में देना चाहिए।
उसके बाद आपको कोई भी खाद एक्स्ट्रा नहीं देनी है, बस आपको इसमें एक से दो बार स्प्रे भी लगने वाला है। तो ये कुछ बातें हैं, इनका आपको ध्यान रखना है और प्याज की नर्सरी को अच्छे से ग्रो करना है। अगर आपकी प्याज की नर्सरी अच्छी ग्रो होगी तो आपका पूरा प्लॉट अच्छे से जमेगा। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ कि प्याज की नर्सरी की यह वीडियो आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। अगर जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। और हाँ, प्याज की नर्सरी में कौन कौन से रोग आते हैं, उनको कैसे नियंत्रण करना है और स्प्रे में कौन कौन से करना है या फिर कौन कौन सी समस्याएँ लगती है, ये जानना हो तो आप हमारी पुरानी वीडियो देखकर इसकी जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हैं। और हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। जय जवान, जय किसान, धन्यवाद।